नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम, जय मध्य प्रदेश। सभी संविदा शिक्षक की अभ्यर्थियों की तैयारी करने के लिए जो भी तैयारी कर रहे हैं, जो भी कैंडिडेट हैं, सभी का वेलकम, अभिनंदन करते हैं। बात करेंगे दोस्तों एमपीटीटी यानी गणित का पार्ट नंबर टू है यह दोस्तों। इकाई का अंक एक ही वीडियो में, एक ही वीडियो में जड़ से खत्म कर देंगे यहाँ पर, ठीक है। जड़ से खत्म करेंगे, कंसेप्ट से पहले करेंगे, उसके बाद सवाल और फिर आपका टेस्ट लेंगे, ठीक है। और बात करेंगे दोस्तों, हमेशा मैं कहता हूं जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं वे ही अक्सर मंजिल पर पहुंचते हैं, ठीक है। और शिक्षक भर्ती परीक्षा में बेहतर स्कोर करने के लिए आज ही सब्सक्राइब कर लें Jaiswal Coaching Center को, सरकारी शिक्षक बनना तय है। तो चलिए ये मैथ का पार्ट टू यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पर पहले हम बात करेंगे आपके संख्या पद्धति यानी कंसेप्ट पूरा ट्रिक के सहित बताएंगे। इकाई का अंक यूनिट डिजिट कैसे निकाला जाता है, इकाई का अंक, ठीक है। ये वीडियो अगर आप अंत तक देख लेते हैं, वाकई में भरोसा दिलाता हूं भैया, ये बहुत ही काम आने वाला है। मैथ्स में आपके दो नंबर दिलाने वाला है, ठीक है। एक वीडियो दो नंबर का, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, गोल्डन चांस है आपके लिए, ठीक है। तो क्या होता है भैया यूनिट डिजिट, पूरा हम यहाँ पे आपको कंसेप्ट के साथ बताएंगे। एग्जाम में आने वाले कैसे प्रश्न किस प्रकार के एग्जाम में आते हैं, ठीक है। कंसेप्ट पूरा बताएंगे, कैसे क्या कंसेप्ट है आपका, ठीक है। तो पूरा डिटेल से यहाँ पर जानेंगे, काफ़ी सारे प्रश्न यहाँ पे, यानी कि पूरा आपका नंबर सिस्टम में जो इकाई अंक है वो पूरा क्लियर कर देंगे आज, ठीक है। तो यहाँ पर जानेंगे, देखिए अब इकाई का अंक कंसेप्ट पहला देख लेते हैं कि एग्जाम में आने वाले प्रश्न कहें, ठीक है। जो आपके एग्जाम में आने वाले प्रश्न है ये भी जानना बहुत जरूरी तो दोस्तों कि एग्जाम में कैसे प्रश्न आते हैं, ठीक है। तो पहला प्रश्न यह है कि इनको ये संख्या इनको प्लस कर दे, इकाई का अंक बताइए। फिर दूसरा आता है गुणा वाला कि तीन चार संख्याएं दे दी जाती हैं, आपस में गुणा करके इकाई का अंक निकालिए, ठीक है। फिर दे दिया जाता है बड़ी संख्याएं होती हैं, इकाई का अंक निकालिए। फिर ये आता है, ये तो तीनों ठीक है, सिंपल सी हो गए, लेकिन जो चौथा ये बहुत ही डिफिकल्ट होता है, घातांक वाला, ठीक है। इसमें इकाई का अंक कैसे निकालें, तो बहुत ही सिंपल से साधारण दो सेकंड में सॉल्व होंगे, ऐसी ट्रिक बताएंगे, समझिएगा, समझ के बेहतरीन जाइएगा, ठीक है। कंसेप्ट की बात करेंगे तो पहला कंसेप्ट आइए देख लेते हैं।
जैसे दिया सत्ताईस गुणे अट्ठाईस गुणे छब्बीस गुणे चौबीस में इकाई का अंक बताइए। नोट आपको क्या देखना है, हमें इकाई के अंक से मतलब है, ठीक है, बाकी कितना भी दे दिया जाए कुछ मतलब नहीं, हमें केवल इकाई का अंक देखना है। इकाई का अंक यानी कि दाहिने हाथ से जो आपके कलम चलाते हैं ज़्यादातर, ठीक है, राइट हैंड होते हैं, राइट हैंड में जो भी आपका अंक पहले आता है वो आपका इकाई का अंक होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे इकाई का अंक इसमें क्या है, सात है, इसमें आठ है, इसमें छः है, इसमें चार है। तो क्या करेंगे, हमें केवल इकाई अंक से मतलब होता है। तो सात गुणे आठ करेंगे छप्पन आ गया, और छः गुणे चार करेंगे कितना आ गया, सात गुणे आठ करें छप्पन, छः गुणे चार करें चौबीस। अब छप्पन का इकाई अंक लेंगे, चौबीस का इकाई अंक लेंगे। छप्पन का इकाई अंक क्या है, छः है, और चौबीस का चार है। इन आपस में गुणा करेंगे, चौबीस आया, इसमें जो इकाई अंक आएगा वो आपका यूनिट डिजिट कहलाएगा, यानी कि इस क्वेश्चन का यूनिट डिजिट, ठीक है, यूनिट डिजिट यानी कि इकाई अंक आपका चार आ गया, ठीक है। आइए पूरा डिटेल से जानते हैं भैया ये इकाई अंक यानी कि यूनिट डिजिट होता क्या है, ठीक है। संख्या का अंतिम अंक ही यूनिट डिजिट होता है। फॉर एग्जाम्पल देखेंगे, जैसे एक दो चार नौ आठ सात दिया है, इसका अगर यूनिट डिजिट पूछ लिया, इकाई अंक पूछ लिया, तो आप क्या करेंगे, सेवन इकाई अंक हो जाएगा, ठीक है। तो एग्जाम में आने वाले प्रश्न हमने बता दिया आपको, इस टाइप से प्रश्न आते हैं। पहला कंसेप्ट यहाँ पे आपने देख लिया, अब देखते हैं सेकंड कंसेप्ट, ठीक है। सेकंड कंसेप्ट क्या है, आइए देखते हैं। सोलह सौ बहत्तर, छः सौ अठहत्तर, पाँच सौ तिरसठ, सात सौ बयासी में इकाई का अंक बताइए कैसे है। यहाँ सभी में प्लस दिया हुआ है, ध्यान रखना है, ठीक है, सभी में प्लस दिया हुआ है। नोट यहाँ पे यही ध्यान रखना है, संख्या में प्लस है, गुणा है, क्या है ये ध्यान देना, घात चढ़ी हुई है, घातांक में है, स्क्वायर में है, ये आपको ध्यान देना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो यहाँ पर नोट क्या है, प्लस में है, तो क्या करना आपको भैया, इकाई का अंक पूछा है तो हमें इकाई का अंक मतलब है, कोई भी पहाड़ आए, कितना भी संख्या अपने आप को दादा समझे, लेकिन इकाई का अंक हमें ले लेना है। तो कैसा देखिए, सोलह सौ बहत्तर में दो है, ठीक है, छः सौ अठहत्तर में आठ है, पाँच सौ तिरसठ में तीन है, सात सौ बयासी में दो है। इन सभी का इकाई अंक ले लेंगे और आपस में प्लस है तो प्लस ही करेंगे, ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो आठ दो दस तीन तेरह दो पंद्रह आया। अब इसमें देखिए जो इक्वल आए, ठीक है, जो हमने प्लस किया, जो फिफ्टीन आया, पंद्रह आया। अब इसमें से भी हमें इकाई का अंक देखना है, तो पाँच आपका इकाई का अंक है जो आपका आंसर हो जाएगा। भैया किसको समझ में नहीं आया कमेंट करके बता दीजिए, समझ में आएगा, बिल्कुल आएगा समझ में। तो आइए यहाँ पे तीसरा कंसेप्ट देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन यह है कंसेप्ट में, ये दिखाओ पंद्रह आठ बासठ, अड़तालीस चार चौंतीस, छियानवे सैंतीस, नौ आठ नौ नौ, ये संख्या दे दी गई है। इनमें से आपका इकाई अंक बताना है, ठीक है। चाहे किसी भी शिक्षक भर्ती की बात करूं, किसी भी टीटी एग्जाम हो, C TET, UP TET, MP TET, REET, सब सीजीटीटी सभी के लिए है, क्योंकि सभी में आपके अंक डिजिट, यूनिट डिजिट, अंक इकाई अंक निकालना, नंबर सिस्टम के प्रश्न आते ही आते हैं, ठीक है। अब इसके सॉल्व कैसे करेंगे समझिएगा, बेहतरीन तरीके से बताने वाला हूं।
अगर आपने समझ लिया तो ज़िंदगी भर नहीं भूलने वाला है, किसी को भी आप समझा सकते हैं। नोट्स आज से बनाना स्टार्ट कर दीजिए पिछला, ठीक है, और पिछली क्लास जरूर देख लीजिएगा, मैं आपको, ठीक है, जब आपके एंड स्क्रीन पे आएगा तो उसको आपको लिंक में दे दूंगा, तो पिछली क्लासेस देखिए और स्वयं नोट्स बनाइए, ठीक है, स्वयं अपना काम करिए, स्वयं किसी दूसरी के नोट्स बनाए हुए देखना नहीं। जब तक आप स्वयं कार्य नहीं करेंगे तो सफल नहीं होंगे। तो आपको स्वयं नोट्स बनाना है, अपने हाथों से नोट्स बनाना है, थोड़ा सा मेहनत करना है। अगर आपने इस बार मेहनत कर लिया एग्जाम्स के पहले, तो इसके बाद फिर आपको लाइफ सेट है आपकी, ठीक है। तो इकाई का अंक आइए निकालते हैं। तो इसमें से देखिए कितनी भी बड़ी संख्या दे दी जाए, संख्या से हमें कोई यहाँ पे मतलब नहीं है, अपने आप को दादा समझे, समझता रहे हो, ठीक है। हमें केवल इकाई का अंक ध्यान देना है, दो चार सात नौ, इकाई अंक दे, ध्यान देना है दो चार सात नौ। हमने इकाई अंक ले लिया, लेकिन ध्यान देना ये गुणा के रूप में, सब में मल्टीप्लिकेशन है तो हम वही करेंगे। क्या है, चार दूनी आठ कर लेंगे, ठीक है, और ये आठ सते छप्पन कर लेंगे। अब छप्पन दो अंक आ गया तो दो में इकाई का अंक ले लेंगे, ठीक है, छः गुणे नौ कर लेंगे, छः नारे चौवन, चौवन आ गया भैया, चौवन का इकाई अंक ले लेंगे, चार आंसर आ गया। समझ में आ गया? नहीं आया एक बार और बता देता हूँ। देखिए दो से, ठीक है, मल्टीप्लिकेशन है, दो चौको आठ कर लिया हमने, आठ आ गया। फिर आठ का गुणा हम सात से करेंगे तो छप्पन आ गया। छप्पन क्या आ गया, दहाई में आ गया, हमें क्या इकाई अंक निकालना है, ठीक है। तो छप्पन में छः क्या है आपका इकाई अंक है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका नौ से छः का नौ से गुणा कर देंगे, छः नारे चौवन आ जाएगा। इकाई का अंक क्या होगा, चौवन में क्या इकाई अंक है, चार आपका इकाई अंक है। समझ में आ गया? नहीं समझ में आया? आइए अगले प्रश्न में जरूर आ जाएगा, ठीक है, जरूर आएगा, बिल्कुल आएगा, घबराने की बात नहीं है, समझ के जाइए, बेहतरीन प्रिपरेशन होगा आपका। नेक्स्ट कंसेप्ट यह है, अब आते हैं घात वाले प्रश्न जो एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है दोस्तों। घात वाले प्रश्न जो कि एग्जाम में समझ लीजिए आता ही आता है, ठीक है, और यहीं पे खपड़ी अपनी घूमती है, अपनी खोपड़ी जो है यहीं पर घूम जाती है, और यही प्रश्न आप लोग छोड़कर चले आते हैं, जो इसका नुकसान होता है, बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए घात वाले, अब देखेंगे आप पहाड़ जैसे घातांक है, आठ सौ नौ की पावर वन ट्वेंटी टू, एक सौ बाईस हो गया, नौ सौ अठहत्तर की घातें छः सौ ग्यारह, आठ सौ इक्यानवे की घातें तीन सौ इकहत्तर बराबर यूनिट डिजिट निकालना है, यानी इकाई अंक निकालना है। अब देखिए पहाड़ जैसे है, अब समय तो एक मिनट का एक क्वेश्चन रहता है। अब हमें इसे, मैं बताया ना आपको, आपको थंबनेल में लिखा होगा कि आप दो सेकंड में सॉल्व करेंगे, बिल्कुल करेंगे, जी हाँ बिल्कुल करेंगे, समझ के जाइए। पहला रूल देखिए, यदि अंतिम अंक जीरो एक पाँच छः है तो क्या होगा, यानी कि जो ये नौ आठ एक ये सब सारी चीज़ें दी हुई हैं, अगर इनमें जो अंतिम अंक जीरो एक पाँच छः आता है तो इकाई का अंक आपका जीरो एक पाँच छः ही रहेगा, ये याद रखना है, ठीक है। अगर आपके इकाई यदि अंतिम अंक आपका जीरो एक पाँच छः आता है तो इकाई का अंक आपका क्या होगा, जीरो एक पाँच छः ही रहेगा। आइए समझते हैं कैसे। फॉर एग्जाम्पल पाँच का स्क्वायर दिया है, इकाई का अंक देखिए इसमें दो, एक ही अंक है, इकाई का अंक पाँच आ रहा है, पाँच का क्यूब कर देते हैं, कुछ भी हो जाए, ठीक है, नंबर आप यहाँ पे कुछ भी कर दें, स्क्वायर यहाँ पे कर दें, क्यूब कर दें, कुछ भी कर दें, लेकिन आपका नंबर अगर पाँच है जैसे, तो कुछ भी कर सकते हो तो आंसर पाँच ही रहेगा, क्योंकि इकाई का अंक है, ठीक है, तो आपका पाँच रहेगा, यह याद रखना है। जीरो एक पाँच छः अगर इकाई में लिखा हुआ है, ये इकाई आपका, ठीक है, ये जो इकाई में है इनमें अगर आपका जीरो एक पाँच छः लिखा हुआ है तो आंख बंद करके उसका आंसर जीरो एक पाँच ही छः ही आएगा, ठीक है। आइए उससे हम देखेंगे रूल नंबर सेकंड यह कह रहा है आपसे, यदि इकाई का अंक चार है तो क्या करेंगे भैया, यदि आप इकाई का अंक चार है तो देखिए कितनी भी घात हो जाए, यदि घात विषम हो, इकाई का अंक चार हो और जो घात होती है, जो नंबर ऑफ घातांक होती है, स्क्वायर होता है, क्यूब होता है, वह आपका अगर घात विषम है तो चार ही आएगा। इकाई में अंक चार है और उसकी घात भी अगर विषम है तो चार आएगा। यदि घात सम हो तो अंक छः आएगा। भले भी आपका इकाई में चार आ रहा है, लेकिन अगर घात आपकी सम है उसकी, यानी दो आ गया स्क्वायर, चार हो गया, छः हो गया, ये सम कहलाएगी ना, ठीक है, तो आपका छः ही आएगा उसका यूनिट डिजिट यानी इकाई अंक। अगर चार की घात में अगर आपका विषम आता है, जैसे तीन आ गया, पाँच आ गया, सात आ गया, तो आपका चार ही आएगा इकाई का अंक, ठीक है। नहीं समझ में आया? तीसरा रूल यहाँ पे देखिए, दूसरा तीसरा रूल यह है, थर्ड रूल, यदि इकाई का अंक नौ हो तो क्या करेंगे भैया? यदि इकाई का अंक अगर नौ आ, आ रहा है तो क्या करेंगे? इकाई का अंक अगर नौ आ रहा है, अगर उसमें घातांक सम है तो एक ही आंसर आएगा, ठीक है। नौ है, अगर इसके घात दो है, चार है, आठ है, तो क्या आएगा उसमें? एक ही उसका इकाई अंक यानी यूनिट डिजिट कितना आएगा? इकाई का अंक एक ही आएगा। अगर नौ की घात में विषम है, यानी नौ की घात अगर तीन दे दिया जाए, पाँच दे दी जाए, सात दे दिया जाए, ग्यारह दे दिया जाए, तेरह दे दिया जाए, तो उसका नौ ही आएगा इकाई अंक, ठीक है। याद रखिएगा, ये बहुत ही काम आने वाला है, ये कंसेप्ट जबरदस्त है। आइए समझते हैं कैसे, ठीक है, जबरदस्त कंसेप्ट है यह कि दुनिया की कोई संख्या हो, घात में चार का भाग दे दो, दुनिया की कोई भी संख्या हो उसमें चार का भाग दे दो, आपका यूनिट डिजिट आएगा। आइए देखते हैं कैसे। अगर कोई किसी भी संख्या में यदि चार का भाग देते हैं, उसमें अगर एक शेष बच जाता है, फॉर एग्जाम्पल पाँच में अगर हम चार का भाग देते हैं, चार एक कम चार, एक बार जाएगा चार, लेकिन पाँच है तो एक आपका इसमें शेष बच जाएगा, तो वही यहाँ पर यह है, यदि कोई किसी भी शेष किसी भी संख्या से जब हम चार का भाग देते हैं, लास्ट में अगर आपका एक शेष बचता है तो यूनिट डिजिट आपका एक ही आएगा।
ठीक है, यानी इकाई का अंक एक ही आएगा। सेकंड यह है कि कोई भी संख्या में अगर हम चार का भाग देते हैं, शेष जब उसमें दो बचता है तो यूनिट डिजिट कितना आएगा आपका, दो ही आएगा, ठीक है। तीसरा यह जबरदस्त कंसेप्ट, यह ट्रिक है कि अगर आपका कोई भी संख्या में चार से भाग देते हैं तो लास्ट में अगर आपका तीन शेष बचता है, ठीक है, तो यूनिट डिजिट क्या आएगा, तीन ही आएगा आपका, ठीक है। चौथा यहाँ पर यह कंसेप्ट है, अगर किसी भी संख्या में पाँच से भाग देते हैं, अगर उसमें शून्य आ जाए तो यूनिट डिजिट चार होगा, ठीक है। अब आप लोग कैसे कि शेष, अब देखिए कोई भी संख्या शून्य कैसे आ सकती है भैया, अगर हम देखिए यहाँ पे पाँच लिखा हुआ है, पाँच लिखा हुआ है, ठीक है, और आपका यहाँ पे ठीक है पाँच लिखा हुआ है, और इसमें अगर हम किसका भाग दे रहे हैं आप बोलेंगे, ठीक है, अगर शून्य का भाग दे दे तो क्या शून्य ही शेष आएगा, जीरो आ जाएगा इससे शेष भी, ठीक है। अगर यहाँ पे आपका काटते हैं तो पाँच से तो आपका शेष नहीं बचेगा, तो यहाँ पर जो अगर शेष आपका जीरो बच जाता है, पूरी की पूरी तरह कट जाता है, यानी चौदह बटे चौदह है तो बराबर शेष क्या हो जाएगा, कट जाएगा पूरा, शेष आपका जीरो बचेगा। पाँच बटे पाँच है तो आपका शेष क्या बचेगा, जीरो बचेगा। तो वहाँ पर क्या ऐसी कंडीशन में आपका क्या आएगा, पाँच से भाग देने पर अगर शून्य आता है तो आपका यूनिट डिजिट चार होगा, ठीक है। समझ जाइएगा, नोट्स बना लीजिए, ठीक है, नोट्स बनाते जाइएगा, बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा, ठीक है। अब बात करेंगे यहाँ पर प्रमुख प्रश्नों की जो आपके एग्जाम में आते हैं, ध्यानपूर्वक देखिएगा, बहुत ही कंसेप्ट क्लियर करेंगे, ठीक है। और राइटिंग में अगर कोई भी दिक्कत हो तो माफ़ी चाहता हूँ, राइटिंग थोड़ा अगर प्रॉब्लम आ रही है आप लोगों को, इसके लिए मैं आपसे सॉरी बोलता हूँ, ठीक है। बात करेंगे प्रमुख प्रश्नों की। पहला प्रश्न देखिए, अब देखिए यहाँ पे एक सौ सड़सठ घात है, एक सौ उन्नीस घात है, एक सौ अठारह घात है, गुणे के रूप में है, इसमें आपको इकाई अंक बताना है। तो आप लोग कैसे बताएंगे, आइए समझते हैं क्या करना। मैंने आपको जो चार पांच कंसेप्ट बताए थे, ठीक है, ये जो मैंने आपको चार कंसेप्ट, चार पांच कंसेप्ट आप लोगों को बताए हैं, ये बिल्कुल कंठस्थ कर लीजिएगा, ज़बरदस्त ट्रिक है ये, ठीक है। इन्हीं ट्रिक पर यहाँ पर आइए देखते हैं, फॉलो करेंगे और प्रमुख प्रश्नों को यहाँ पे सॉल्व करेंगे। देखिए एक सौ सड़सठ घात है, एक सौ सड़सठ में देखिए यहाँ पर जो मैंने आपको बताया था कि यूनिट डिजिट निकालने के लिए, तो ये सभी आपके क्या है, घात में, ठीक है, घातों में यहाँ पे आपका चार का भाग देना है और लास्ट में पाँच का भाग देना है, ये याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर मैंने आपको नहीं बताया था, क्यों नहीं बताया था, हम सोचे प्रश्न जब आएंगे तब आपको अच्छे तरीके से बताएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो घात है आपकी, क्योंकि घात ही तो, क्योंकि घात वाले प्रश्न होते हैं, इसमें इकाई अंक निकालना होता है, तो घात जब बड़ी होती है तो घातों में चार का भाग देना पड़ता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए पहला एक सौ सड़सठ घातांक, एक सौ सड़सठ में चार का भाग देंगे, ठीक है, तो चार चौको सोलह, चार एक कम चार, सात है ना, तो सात में चार का माइनस करेंगे तीन, तो तीन आपका शेष बचेगा, ठीक है। जब आपका तीन शेष बचता है, इकाई का अंक हमें नहीं लेना है नौ, नौ की पावर थ्री कर लेंगे, नौ नौ नौ, तो आपका यूनिट डिजिट कितना आएगा, नौ आ जाएगा। इसी प्रकार यहाँ पे एक सौ ठीक है, अब यहाँ पे मैंने आपको एक चीज़ बताया था, ध्यान रखिए, जीरो एक पाँच छः अगर इकाई में आता है तो आपका सेम वही संख्या रहेगा। मैंने आपको बताया था, तो यहाँ पर भी वही करना है। देखिए इकाई में आपका छः आ रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या आएगा, पूरा छः का छः ही आएगा, ये याद रखना है। ठीक है, जो ट्रिक बताते रहता हूँ इनको नोट कर लेना है। अब बात करेंगे 118 में चार का यहाँ पे करेंगे तो चार दूनी आठ आ गया, तीन बचेगा, ठीक है, चार अठे बत्तीस, चार नहीं छत्तीस, यहाँ पे अड़तीस हो जाएगा आपका, और छत्तीस आ रहा है तो दो शेष बचेगा। ठीक है, तो जब दो शेष बचता है तो क्या करेंगे, इकाई में आठ है तो आठ की पावर दो कर लेंगे, चौंसठ आएगा, चौंसठ का इकाई अंक चार आएगा। ठीक है, अब आप यहाँ पर बोलेंगे यहाँ पे कंफ्यूजन होगा, तो यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं करना है। मैंने बताया था अगर इकाई में छः आ रहा है तो आपको करना है, अगर जीरो एक पाँच और छः इकाई में आ रहा है तो आपको सेम वही संख्या होगी बिना यहाँ पे भाग दिए हुई है। ठीक है, इसके बाद अगर संख्या बचती वहाँ पे आपका चार का भाग देना है। ठीक है, तो यहाँ पर आप अब आपके इतना आ गया। ठीक है, हमने इसका सोलूशन निकाला कितना, नौ आया, इसका निकाला छः आएगा। ठीक है, इसको सॉल्व ना भी करते क्योंकि इकाई में छः डिजिट था, हम तो छः ही लिख सकते थे। ठीक है, अब यह आठ का हमने यहाँ पे निकाला तो आपका चार आ गया। अब इनको क्या करेंगे, यहाँ पे गुणा के रूप में है। ठीक है, तो गुणा में के रूप में है तो हम क्या करेंगे, मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे, नौ गुणे छः गुणे चार करेंगे। ठीक है, तो कितना आ जाएगा, नौ छक्का चौवन आएगा। ठीक है, अब याद रखना है पहले हम, ठीक है, डायरेक्टली तीनों का आपस में नहीं कर लेना क्योंकि हमें यूनिट डिजिट, यूनिट डिजिट निकालना है, इकाई अंक निकालना है। नौ छक्का चौवन आ गया, चौवन का यूनिट डिजिट क्या होगा, चार है इकाई का अंक। फिर चार का चार करेंगे, सोलह आ गया। फिर सोलह में क्या करें, यूनिट डिजिट क्या है, छः है, आपका इकाई का अंक छः आ जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा। चलिए, नहीं आया नेक्स्ट क्वेश्चन में जरूर आ जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए यहाँ पे देखिए एक हज़ार बयालीस, पंद्रह सौ तेईस, छप्पन सौ अड़तालीस, ऐसे देखिए लंबे लंबे महारथी प्रश्न, महारथी घातांक लिखे हुए हैं। अब आप लोग कैसे करेंगे, ठीक है, ठीक है, मैंने क्या बताया था, जीरो एक पाँच छः अगर आता है इकाई के अंक में तो सेम वही संख्या आ जाएगी, कोई यहाँ पे करना नहीं है। दो सेकंड का यह क्वेश्चन है, दो सेकंड का क्वेश्चन है भैया। इकाई के अंक में एक है, छः है, पाँच, मैंने क्या बताया था, जीरो एक पाँच और छः अगर यूनिट डिजिट इकाई का अंक अगर कोई भी संख्या कितना आ रहा है तो भैया सेम वही संख्या होगी। एक करिए, छः करिए, पाँच करिए, आपस में गुणा करिए, आपका आंसर आ गया। पाँच छः का तीस, तीस का इकाई अंक क्या होगा, शून्य, यानी कि यूनिट डिजिट क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, आपका आंसर आ गया। समझ में आ गया, बहुत ही बेहतरीन कंसेप्ट था, बहुत ही अच्छा ट्रिक था, समझ में आ गया उम्मीद करता हूँ। और पसंद आया तो भैया लाइक और प्यार भरा जरूर कमेंट करें। ये अपना परिवार है Jaiswal Coaching Center, ठीक है, ये परिवार है दोस्तों, जैसे आप लोगों की फैमिली है, ये भी एक फैमिली है, शिक्षा जगत की फैमिली है, क्योंकि हमारी इच्छा राष्ट्रहित में शिक्षा।
बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पर एक हज़ार चौबीस, एक सौ तैंतीस, एक सौ सैंतालीस घातांक में लिखा हुआ है और सभी आपके यहाँ पे गुणे के रूप में है, ठीक है। अब आपका इसका इकाई अंक निकालना है, यूनिट डिजिट निकालना है, तो कैसे निकालेंगे? मैंने क्या बताया था, अगर लास्ट में एक आता है, छः आता है तो सेम वही संख्या होगी, और नौ में क्या कर लेंगे हम, चार का भाग करके देख लेंगे घातांक में, ठीक है। चार का भाग करेंगे कितना आएगा, यहाँ पे शेष कितना बचेगा, देखिए चार तीन बारह हो गया, दो बचेगा, ठीक है, चार तीन बारह, चार छः चौबीस, ठीक है। शेष आपका तीन बचता है, तो नौ की पावर इकाई अंक नौ है, नौ की पावर हम क्या कर लेंगे, तीन कर लेंगे। जब नौ की पावर तीन कर लेंगे, ठीक है, इसका जब सोल्यूशन निकालेंगे तो आपका इकाई अंक वही रहेगा, नौ ही आएगा, ठीक है। तो एक छः नौ का आपस में गुणा कर लेंगे, छः नारे चौवन, एक कम चौवन आ गया, चौवन का इकाई अंक चार आता है, यूनिट डिजिट कितना आ गया भैया, चार आपका आ गया। समझ में आ गया हो तो एक बार लाइक जरूर अंगूठा दबा दीजिएगा और सभी फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि जैसे हमारे प्रधानमंत्री जी प्रधानमंत्री जी बोलते हैं सबका साथ सबका विकास, वही यहाँ पर हम भी लेकर चल रहे हैं, क्योंकि राष्ट्र हित में चैनल है। और सभी शिक्षक भर्ती का यहाँ पे अभिनंदन, हर गृहिणी, हर भाई बहन, हर शिक्षक बंधु का अभिनंदन करते हैं। आपका परिवार अपना परिवार है, ठीक है। बात करेंगे ऐसे प्रश्न की, भैया महारथी प्रश्न है, घातांक में अगर ऐसे आ जाए तो क्या करेंगे, और ऐसे प्रश्न आने वाले हैं क्योंकि कंपटीशन बहुत ही तगड़ा होने वाला है। तगड़े के साथ तगड़ा होना पड़ेगा, यानी तगड़े के साथ तगड़ी तैयारी करना पड़ेगा, ठीक है। मैं विजय सर आपके साथ Jaiswal Coaching Center के माध्यम से, एक परिवार के माध्यम से, यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप तक की पहुंचने की कोशिश कर रहा हूं। आपको शिक्षक बन तक जो आपका, ठीक है, राय है वह आसान करने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। बात करेंगे नोट, यहाँ पे क्या ध्यान देना है, समय बचाने के लिए आपको सवाल को चेक करना चाहिए। अगर आपको समय बचाना है तो सवाल को एक बार चेक करिए। क्या चेक करना है, देखिए इकाई के अंक में क्या लिखा हुआ है। इकाई के अंक में एक में अगर शून्य आ गया, किसी भी अगर एक आपके अंक में या शब्द में, ठीक है, कोई भी आपकी संख्या में अगर संख्याएं में अगर इकाई का अंक यूनिट डिजिट शून्य दिया है तो सभी आपके शून्य होंगे, क्योंकि शून्य में अगर आप चार का गुणा करेंगे, नौ का गुणा करेंगे, शून्य ही आ जाएगा। तो समय बचाने के लिए सवाल को एक बार चेक करिए कि क्या किसी भी संख्या में इकाई का अंक शून्य दिया हुआ है। अगर शून्य दिया हुआ है तो उसकी जो इकाई का अंक शून्य ही आएगा, यानी कि आपका यूनिट डिजिट नंबर शून्य आ जाएगा, जीरो आएगा। समझ में आ गया। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, और दोस्तों ये प्रश्न आप लोगों को होमवर्क है सॉल्व करना। मैंने बताया ना आप लोगों को भी प्रश्न यहाँ पे दिया जाएगा, तो ये होमवर्क है आप लोगों के लिए। तीन प्रश्न आपके लिए होमवर्क है। अब आप लोगों को देखिए सॉल्व करना है और कमेंट करके आराम से सॉल्व करिए, कोई जल्दबाजी नहीं है, आराम से सॉल्व करिए, बेहतरीन समझ के सॉल्व करिए, घबराने की ज़रूरत नहीं है। नहीं समझ आया तो कमेंट करें, अगले वीडियो में और बताएंगे, ठीक है।
पांचवा प्रश्न है, इसमें इकाई का अंक निकालना है। छठवें प्रश्न में भी इकाई का अंक निकालना है और सातवें प्रश्न में भी आपको इकाई का अंक निकालना है। ये सभी उसी तरह के प्रश्न हैं जो मैंने आपको अभी तक समझाए हैं, बताए हैं और समझाने की कोशिश किया है और आपके दिल तक छूने की कोशिश किया है। तो ज़रूर दोस्तों, और एक बात करेंगे, अगर आपने Jaiswal coaching center चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज ही चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, वंदे मातरम साथियों।